इस वीडियो में हम बात करेंगे आप कैसे email id का यूज करके किसी भी दूसरे user के email id पे photos send कर सकते हैं या फिर कोई साथ वीडियो से या आप जो भी document send करना चाहते हैं आप कैसे send कर सकते हैं चलिए हम अपना Gmail open कर लेते हैं मैंने अपना Gmail open कर लिया है उसके बाद आपको यहाँ जो compose का बटन आ रहा है आप देख सकते हैं आप इस पर click कर देना है उसके बाद यहाँ आपको उसका email id डालना है जिसके email id पे आप photos send करना चाहते हैं तो मैं आपना email id यहाँ से इंटर कर लेता हूँ आप देख सकते हैं मैंने email id इंटर कर लिया है उसके बाद आपको यहाँ जो यह बटन आ रहा है आप देख सकते हैं आपको इस पर click करना है मैंने click कर दिया उसके बाद आपको आपको आप देख सकते हैं attach file जो पहला option आ रहा है उस पर click करना है दोस्तों अब आप चूज कर लें आप जीज भी फोटो को सेंड करना चाहते हैं आप सेलेक्ट कर लें मैं सेलेक्ट कर लेता हूं यहां से अब देख सकते हैं मैंने फोटोस को सेलेक्ट कर लिया है उसके बाद आपको यहां जो सेंड को अला उप्सन आ रहा है आप देख सकते हैं यहां पर इस पर क्लिक कर देना है मेरा इमेल सेंड हो रहा है अब देख सकते हैं यहां मेसेज मुझे आ रहा है सेंड का मेरा इमेल यहां सेंड हो चुका है आपको यहां जो त्री डोट का उप्सन आ रहा है उस पर क्लिक करना है उसके बाद आपको सेंड का यहां आप देख सकते हैं सेंड का उप्सन आ रहा है किसी को भी फोटो सेंज करना साथ आते हैं तो आप इसी तरीके से कर सकते हैं अगर वीडियो पसंद आ हो तो वीडियो क्लैक जरूर कर दे और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें